नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। बात करने वाले हैं इस वीडियो में, देखिए आईओसी के नंबर्स अनाउंस हो गए हैं। कल की डेट में बीपीसीएल के नतीजे आए थे, काफ़ी दमदार थे, वहाँ भी डिविडेंड था, यहाँ भी काफ़ी अच्छे नतीजे हैं। जीआरएम कंपनी के करीब करीब डबल हो चुके हैं, साथ ही साथ डिविडेंड यहाँ भी आया है। चैनल पर नए आए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट करूँगा अभी कर लें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। तो देखिए आईओसी लिमिटेड का प्रेस रिलीज आप देख रहे हैं, आज की डेट 30 अक्टूबर 2021 को नंबर्स अनाउंस किए हैं। दोनों एक्सचेंजेस को इंटीमेशन दिया है और आज हालांकि मार्केट की छुट्टी है लेकिन कंपनी की बोर्ड की बैठक थी। सबसे पहले डिविडेंड के बारे में आपको इन्फो मैं दे देता हूँ। देखिए पाँच रुपये प्रति शेयर का डिविडेंड दिया है। बीपीसीएल ने भी पाँच रुपये दिया था, लेकिन इस स्टॉक के लिए पाँच रुपये बढ़े हैं क्योंकि सत्ताईस रुपये, एक सौ सत्ताईस रुपये स्टॉक का प्राइस है। इस हिसाब से करीब करीब चार परसेंट के डिविडेंड यील्ड बनती है, जो कि बिल्कुल भी बुरी नहीं है। स्टॉक की फेस वैल्यू दस रुपये की है। साथ ही साथ एक चीज़ और दिखा दूँ, देखिए रिकॉर्ड डेट लोग अक्सर पूछना चाहते हैं, बारह नवंबर 2021 रिकॉर्ड डेट रखी गई है, यानी बारह नवंबर को आपके डीमेट में डिलीवरी में शेयर होल्ड में होना इंपॉर्टेंट है। अगर ऐसा होता है तो आप एलिजिबल होंगे और आपको उनतीस नवंबर 2021 को डिविडेंड का पेमेंट सीधे आपके बैंक में हो जाएगा। देखिए अगली चीज़ नंबर पे चलने से पहले आपको जीआरएम दिखा दूं, यानी ग्रॉस रिफाइनिंग मार्जिन, यानी क्रूड ऑयल कंपनी में जाता है और प्रोसेस होके पेट्रोल बिकने के लिए या डीजल बिकने के लिए बाहर निकलता है, तो उस प्रोसेस के दौरान कंपनी जो पैसा कमाती है उसको जीआरएम बोलते हैं। यहाँ देखिए अप्रैल से सितंबर 21 का जीआरएम कंपनी का आया छः पॉइंट सत्तावन डॉलर प्रति बैरल, और यहाँ देखेंगे पिछले साल जो दो हज़ार बीस में था वो था तीन पॉइंट छियालीस प्रति बैरल का, यानी एक बैरल क्रूड ऑयल को प्रोसेस कंपनी करती है तो कंपनी ने कमाए हैं छः पॉइंट सत्तावन डॉलर। ये चीज़ ध्यान रखें, एक बैरल में होते हैं एक सौ उनसठ लीटर कच्चा तेल। तो ये कंपनी की कमाई बहुत तगड़ी यहाँ पर डबल हो चुकी है करीब करीब। अब देखिए बात कर लेते हैं सीधे कंपनी के नतीजों के बारे में। कंसोलिडेटेड बेसिस पे जो शीट है वो मैंने ओपन की हुई है। शीट थोड़ी सी धुंधली है, आपको शायद क्लियरली जो है दिखाई ना दे, लेकिन मैं क्लियरली अनाउंस करके आपको एक एक चीज़ यहाँ बताऊंगा जो कि इंपॉर्टेंट रहती है देखने के लिए। जून से लेकर सितंबर 21 के इस कॉलम में डेटा शो किए हुए हैं, यानी लेटेस्ट डेटा इस कॉलम में है और ये पिछले साल सितंबर 2020 के डेटा इस कॉलम में है। जून से लेकर सितंबर 21 में टोटल इनकम का अगर कंपैरिजन करेंगे, यहाँ इनकम करोड़ों में सारी सारी जो है शो की हुई है। एक लाख सत्तावन हज़ार अट्ठारह करोड़ की तुलना में कंपनी की इनकम बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ करी है, जो कि एक लाख बहत्तर हज़ार छः सौ छियालीस करोड़ की है। यहाँ पे दमदार उछाल आप देख रहे हैं क्वार्टरली बेसिस पे। साथ ही नेट प्रॉफिट बताऊं तो 6,140 करोड़ के सामने प्रॉफिट आया है कंपनी का बासठ सौ पैंतीस करोड़ का, यहाँ भी बढ़त है। कंपनी के एक्सपेंडिचर भी थोड़े से बढ़े हैं, एक लाख उनचास हज़ार तीन सौ चौंतीस करोड़ के सामने एक लाख चौंसठ हज़ार सात सौ सत्रह करोड़ के आए हैं। तो एक्सपेंडिचर बढ़े हैं थोड़े, कंपनी कंट्रोल कर पाती है अगर तो मुनाफा और अच्छा गेन होता। देखिए पीबीटी बताऊं, प्रॉफिट बिफोर टैक्स, यहाँ भी आपको ग्रोथ दिखेगी। 8030 करोड़ के सामने कंपनी का पीबीटी आया है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स 8350 करोड़ का। ये कंपनी के नंबर्स आपके सामने देख देख सकते हैं आप। लेकिन बीपीसीएल का जितना दमदार ग्रोथ थी उतनी दमदार ग्रोथ यहाँ पे नहीं है। हालांकि बीपीसीएल के नंबर भी जो है ग्रॉस माइनिंग जीआरएम जो है काफ़ी अच्छे ग्रो किए हैं, लेकिन पाँच रुपये छोटा डिविडेंड वहाँ आया है, यहाँ डिविडेंड पाँच रुपये बड़ा साइज़ का आया है। साथ ही देखिए पिछले साल से कंपेयर करूँ सितंबर बीस से सितंबर इक्कीस में टोटल इनकम को एक लाख सत्रह हज़ार आठ सौ सत्तर करोड़ से ये दमदार ग्रोथ यहाँ पे आप देख रहे हैं एक लाख बहत्तर हज़ार छः सौ छियालीस करोड़ की हुई है। वहीं ईयरली मुनाफा भी कंपनी का बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा है, लेकिन ओवरऑल गेन तो हुआ ही है। छः हज़ार एक सौ चौंसठ करोड़ के सामने छः हज़ार दो सौ पैंतीस करोड़ की इनकम आई है। कंपनी का खर्चा पिछले साल की तुलना में ज़बरदस्त बढ़ा है, एक लाख नौ हज़ार चार सौ सत्तानवे करोड़ के सामने एक लाख चौंसठ हज़ार सात सौ सत्रह करोड़ का है। तो ये आपके सामने। और साथ ही पीबीटी अगर बताऊँ तो पीबीटी भी कंपनी का जो है ग्रो किया है, और माफ़ कीजिए पीबीटी डिक्लाइन हुआ है, ये चीज़ आपके सामने है। आठ हज़ार पाँच सौ पाँच करोड़ के सामने पीबीटी डिक्लाइन होकर आया है आठ हज़ार तीन सौ पचास करोड़ का। हालांकि कंपनी के जो नंबर्स हमेशा प्रॉफिट ही देखा जाता है, जीआरएम देखा जाता है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट आदि चीज़ें देखी जाती है, लेकिन फिर भी ओ पीबीटी देखेंगे तो यहाँ डिक्लाइन हुआ है ईयरली बेसिस पे। तो देखिए आईओसी का मंथली चार्ट आपके सामने है। दो हज़ार सत्रह अठारह में जो स्टॉक अपनी ऊंचाइयों पर था दो सौ तीस बत्तीस में, आज की डेट में आधा ट्रेड कर रहा है, ऊंचाइयों से काफ़ी नीचे है। साथ ही साथ डेली चार्ट बताऊं, टी टू वीक हाई स्टॉक ने लगाया था एक सौ चालीस का, जो कि लास्ट ही वीक का है और फिलहाल स्टॉक स्लिप हो रहा है। ये स्टॉक मुझे लगता है मंडे की डेट में चलेगा, एक सौ तीस की हर्डल को निकाल लेता है तो फिर एक सौ पैंतीस और चालीस तक जाने का ट्राई कर सकता है, लेकिन एक सौ पैंतीस के ऊपर निकलने में इसको समस्या आएगी क्योंकि नंबर उतने ज़ोरदार नहीं आए जितने एक्सपेक्टेड थे। हाँ, डिविडेंड के चलते थोड़ी बाइंग आ सकती है। अब सवाल ये है कि क्या आपको डिविडेंड के लिए लेना चाहिए? मैं तो मना ही करूँगा। सिर्फ पाँच रुपये डिविडेंड के लिए आपको किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट कर देना कोई समझदारी की बात नहीं है। हाँ, डिविडेंड के साथ साथ व्यू अगर मीडियम टू लॉन्ग रखना चाहते हैं तो बाय कर सकते हैं। केवल पाँच रुपये के लालच में आपको यहाँ बाय करने का कोई औचित्य नहीं बनेगा। पाँच हज़ार से ऊपर अगर डिविडेंड बन गया तो टेन परसेंट टी डी एस भी आपका कट जाएगा, इस वजह से इस चीज़ को अवॉइड कर सकते हैं। किसी ने ले रखा है उनके लिए बढ़िया है, डिविडेंड भी मिलेगा, साथ ही साथ जो प्राइस एक्शन रहेगा वो आपके सामने आएगा मंडे की डेट में। चलिए बात कर ली इस वीडियो में आईओसी के नंबर्स के बारे में। वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।